श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आज मैं आपको shiv puran में दिए गया एक बहुत ही अच्छा उपाय बताने वाला हूँ, जिस उपाय को pandit pradeep mishra ने यानी गुरुजी ने अपने जो प्रवचन है या अपनी जो शिव कथा है उसमें उन्होंने बताया है। मान लीजिए किसी बच्चे का पढ़ाई में मन नहीं लगता है, किसी की बुद्धि बिल्कुल काम नहीं करती है, जिसका, जिसको किसी प्रकार का मानसिक विकार है, बहुत क्रोध आता है, बात बात पर चिड़चिड़ाना यानी चिड़चिड़ापन जिसको हो जाता है, स्वभाव में चिड़चिड़ापन जिसको आ जाता है, जो भगवान के मंदिर तो जाता है लेकिन भगवान के चरणों में या भगवान के मंदिर में उसका मन नहीं लगता, इस प्रकार की अगर किसी भी प्रकार की समस्या अगर किसी को है और वो चाहता है कि वो जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए, तो उसके लिए बहुत ही अच्छा उपाय है। अगर आप भी इस उपाय को जानना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। अगर वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर कीजिए और मेरे चैनल jyotishmantraa को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए आपको करना क्या होगा कि एक चावल के सात दाने लेना है, चावल के सात खड़े दाने लेना है, पांच सफ़ेद पुष्प लेना है, यानी कि सफ़ेद कलर के पांच फूल लेना। वो पांच फूल कोई से भी हो लेकिन उनका कलर सफ़ेद होना चाहिए, चाहे वो गुलाब के हो या गिलतावड़ी, किसी भी टाइप के जो फूल होते हैं, लेकिन कलर कौन सा होना चाहिए, सफ़ेद कलर के। सफ़ेद कलर के पांच फूल लेंगे, सात चावल के दाने लेंगे। इसके बाद एक दुर्वा लेंगे। दुर्वा घास होती है, आपने देखा होगा, आप देख भी रहे होंगे स्क्रीन के ऊपर। तो दुर्वा की घास लेना है और दुर्वा ऐसी लेना है जिसमें तीन गांठें हो, जिसमें तीन गांठ यानी कि उस थोड़ी सी लंबी लेना है जिसमें तीन गांठ आ जाए। यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे। तो इस प्रकार की जो गांठ लगी है उस प्रकार की गांठ वाली आपको तीन गांठ वाली एक दुर्वा का एक छोटा सा पौधा लेना है। इन सभी चीज़, इन तीनों चीज़ों को आपको एक तांबे के पात्र में जल भर के उस पर डाल देना है, ठीक है। अब ये जो पानी है, ये जो जल है, इसको भगवान शिव के मंदिर में जाकर शिवलिंग पर इसको अर्पित कर देना है, शिवलिंग पर इसको समर्पित कर देना है, शिवलिंग पर इसको चढ़ा देना है। लेकिन ध्यान रखें, यहाँ पर एक बात आपको मैं बताना चाहता हूँ कि आप जब इस पानी को, इस जल को भगवान शिव के ऊपर चढ़ा रहे होंगे, उस समय लोटे का जो मुँह है वो आपकी तरफ हो। अक्सर होता क्या है, हम लोग शिव जी के सामने खड़े होते हैं यानी शिवलिंग के सामने खड़े होते हैं और लोटे का मुंह सामने होता है, उधर की तरफ होता है और हम लोग जल चढ़ाते हैं। लेकिन इस प्रयोग को करते समय आपके लोटे का मुंह आपकी तरफ होना है और आप जिधर खड़े होंगे उधर ही लोटे का मुंह भी होगा, यानी उल्टी तरह तरह से आपको जो पानी है, जो जल है वो चढ़ाना है। अगर आप ऐसा करते हो तो कुछ ही दिनों में आपके बच्चा अगर जिसको पढ़ाई में मन नहीं लग रहा उसका मन भी लगेगा। आपको अगर चिड़चिड़ापन हो रहा है या किसी प्रकार को आपकी मानसिक बीमारी है या जो मैंने अभी जितनी भी चीज़ें बताई वो कुछ भी अगर इस तरह के सिम्टम्स है तो इस उपाय से आपको ज़रूर ठीक हो जाएंगे। आशा करता हूँ कि आपको ये उपाय पसंद आया होगा। अगर उपाय पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल jyotishmantraa को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नए विषय के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।